नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे होमेपेटिक ओस्धी बोरेविया डिफ्यूजा के बारे में इसे पुनरनवा भी कहा जाता है दोस्तों, यह बहुत ही जादा प्रभावसाली उजदी है और इसके अंदर एंटी इंफ्लामेटरी इफेक्ट पाय जाते हैं जिस प्रकार से एलोपेटि में हाइडोकाडिजोन मेडिसीन असर करती है सूजन उतारने के लिए ठीक उसी प्रकार से दोस्तों होमेपेटि में पुनरनवा का मदर टिंचर या बोरेविया डिफ्यूजा का मदर टिंचर यूस किया जाता है दोस्तों ये जिस पोदे से बनता है जिसे पुनरनवा कहते है वो पूरे भारत में पाया जाता है और होमियोवेति के सांसा आयूर्वेतिक में भी दोस्तों बहुत जादा इस्तमाल होता है पुनरनवा का सरीर में कहीं भी किसी भी कारण से यदि सूजन आ रही हो तो सूजन क से आराम मिलता है वहाँ पर दोस्तो पुनर नवा बहुत ही अच्छा असर करती है जैसे मान कीजिए आपको सर्दद हो रहा हो और वहाँ पर आपको यदि आप बर्फ की सिकाई कर रहा हैं सर पर या आपने कोई ठंडा सा कपड़ा रख लिया या ठंडे पानी से अपने सर बंद हो जाता हो तो ऐसे केसे में दोस्तो यदि आप पुन्र नवा नवा का मिधा ठंच देते हैं तो ऐसा साल जो है पूरी तरह से ठीक हो जाता है दोस्तो दूसरी बात करें है तो यदि किसी ब्यक्ति को आंचों मे दर्द रहता हो आँखों पर सूजन रहती हो, सूजन हमें साच चड़ी-चड़ी सी रहती है, तो एसी सूजन भी दोस्तों पुर्णनवा का मदर टिंचर उतानने का काम करती है, यदि किसी ब्यक्ति को सर्दी के बाद खासी सी रहने लगे, उसमें कफ निकलने लगे, कफ का कलर सफेद हो, कफ गाड़ हो, तो ये कफ दोस्तों पूरी दरह से बाहर निकलने का काम पुर्णनवा का मदर टिंचर करती है, ठीक इसी प्रकार से यदि कोई व्यक्ति अस्थमा से परिसान है, उसे सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, सांस में कफ हमेसा बना रहता हो, कब बारवार जोर लगाने पे ब आयूरेटिक प्रापरटीज भी होती है, मतलब बाथरूम लगाने का काम करती है, तो ये धी किसी भी कारण से आपके सरीर में कहीं सुजन होती है, और आप पुनरनवा का मदर टिंचर लेते हैं, तो आपको रिजल्ट में बाथरूम ज़्यादा लगती है, जिस प्रकार से एलोपेती में लैसिक्स या दूसरी दवाए सुजन कम करने के लिए यूज की जाती है, उसी प्रकार से होमेपेती में पुनरनवा का मदर टिंचर दोस्तों सुजन दूर करने का काम करता है, इसके अलावा पुनरनवा लेक्जेटिव भी होती है, मतलब पेड भी साफ करती साथ ही साथ, एक्स फेक्टोरेंट क्वाइटी भी इसमें होती है, मतलब कफ को बाहर निकालने का काम भी करती है, दूस्तों यदि किसी व्यक्ति को बार बार हिर्दय में जोर जोर से उसका हिर्दय धर्दर आता हो, उसे अपनी ही हाड़ वीर बहुत जोर से सुनाई देती साथ में दर्द रहता हो घबराहट सी महसूस होती हो और हाट की किसी प्राबलम के कारण सरी में कहीं सुजन आती हो तो वहाँ पर भी दोस्तो बोरे वियर डिफ्यूज आया याने पुनना नवा का मदा टिंचा दोस्तो बहुत ही अच्छा काम करता है इसके लबा दोस्तो यदि किसी व्यक्ति को बात्रूम में बहुत कम मात्रा में बात्रूम आ रही हो बात्रूम का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो मतलब जो हलका सा लाइट कलर की बात्रूम होती है उसको ना निकल कर डार्क कलर किया तो डार्क येलो कलर किया एकदम बहुत ज़्यादा डार्क लिए तो याद रखिए सरीर में किसी भी कारण से सूजन हो चाहे किड़नी सही से काम नहीं कर रही हो बातरों आपको सही तरीके से नहीं आ रही हो उसके कारण सरीर के किसी हिस्से में सूजन हो या आपके हाट की किसी समस्य के कारण सरीर के किसी हिस्से में सूजन हो या आपक दोस्तो पुनानवा का मदर टिंचर एक और केस में बहुत ज़्यादा यूज़ किये जाता यदि किसी जहरीले कीडे ने आपको काटा है और जहरीले कीडे काटने के वाद वहाँ पर बहुत ज़्यादा सूजन आ गई हो तो वहाँ पर भी बोरेविया डिफ्यूजा का मदर सरीर में सूजन आई हो वहाँ पर भी दोस्तो बहुत अच्छा असर करेगा वोरेविया डिफ्यूजा मतलब कहने का सार ये है सरीर में किसी भी कारण से सूजन आई हो वोरेविया डिफ्यूजा उस सूजन को पूरी दरसे ठीक करने का काम करेगा अब दोस्तो आखिर इसकी नर्मल डोज आपको लेना है 20 बूंदे सुबह दोबर और शाम में आदा कप पानी के साथ परंदु यदि आपको सरे में बहुत ज़्यादा सूजन है आप सूजन निकालने के लिए से यूज़ कर रहा है तो आपको इसकी सुरुआत में 30 से 35 बूंदे सुबह दोबर शाम रा किसी होमेथिक डाक्टर की देखरेक मिले क्योंकि आपकी बीमारी की हिसाब से हो सकता है कि आपका डाक्टर आपको एक दू मेडिसीत और ज्यादा एट करे जो आपके लिए बहुत ज्यादा वेनेफिशियल हो तो ये था आज का वीडियो बोरेविया डिफ्यूजा याने अबाके मदा टिंचर के बारे में उमिद करता हूं वीडियो आपको पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू करें चैनल को सब्सक्राइब करें आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन बंदे मात्रा